तेरे परिवार जनो एक तरफ आज का भारत दुनिया को जोड़ने का सामर्थ दिखा रहा है दुनिया के मन्चों पर ये हमारा भारत विश्व मित्र के रूप में सामने आ रहा है वहीं दूसरी तरफ कुछ ऐसे दल भी है जो देश को समाज को विभाजित करने में जूटे है इन्होंने मिलकर के एक इंडी एलाइंस बनाया है इस एंडी एंडी एलाइंस को कुछ लोग कमंडिया गठबंदन भी कहते हैं इनका नेता तेह नहीं है नेत्रुत्व पर ब्रह्म है लेकिन इन्होंने पिछले दिनों जो मुंबई में उनकी मिटिंग होई थी मुझे लगता है उस मिटिंग में उन्होंने आगे एक गठबंदन कैसे काम करेगा उसकी नीती और रणनीती बना दी है उन्होंने अपना एक हिडल एजेंडा भी ताय कर लिया है और ये नीती रणनीती क्या है ये इंडी एलाइंस की नीती है एक गमंडिया गठबंदन की नीती है भारत की संस्कृती पर हमला करने की इंडी एलाइंस का मिर्ण है भारतियों की आस्ता पर हमला करो इंडी एलाइंस गमंडिया गठबंदन की नीत है भारत को जिस विचारों ने जिस समस्कारों ने जिस परंपराओं ने हजारों वर्थ से जोड़ा है उसे तबाह कर दो जिस सनातन से प्रेलित होकर देवी अहल्याबाई होलकर ने देश के कौने कौने में सामाजी कार्य किये नारी उत्थान का भियान चलाया देश की आस्था की रख्षागी ये गमंडिया गढ़वंदान ये इंडिय अलायंस उस सनातन संस्कारों को परंपरा को समाप्त करने का संकल्प लेकर के आये है ये सनातन की ताकत थी कि जांसी की रानी लख्ष्मी भाई अंगिरेजों को ये कहते हुए लनकार कर पाई कि मैं अपनी जांसी नहीं दूंगी जिस सनातन को गांदी जीने जीवन परियंत माना जिन भगवान सी राम ने उनको जीमन भर प्रेणा दी उनके आखरी शब्द बने है राम जिस सनातन ने उन्हें अस्पुरुष्यता के खिलाब आंदोलन चलाने के लिए प्रेणित किया ये इंडी गड़बंदन के लोग ये गमनिया गड़बंदन के लोग उस सनातन परंपरा को समाप्त करना चाहते हैं जिस सनातन से प्रेणित होकर स्वामी विवेकानने समाज की विविन बुराईयों के प्रती लोगों को जागुरुद किया इंडी गड़बंदन के लोग उस सनातन को समाप्त करना चाहते हैं जिस सनातन से प्रेणित होकर लोग मान्य तीलक ने माप्भारती की स्वतंत्रचा का बिड़ा उठाया गणेश पुजा को स्वतंत्रा अंदोलन से जोड़ा सार्वजनिक गणेशोचों की परंपरा बढ़ाई आज उसी सनातन को ये इंडी गड़बंदन तहस नहस करना चाहता है साथियो ये सनातन की ताकत थी कि स्वतंत्रता अंदोलन में फांसी पाने वाले वीर कहते थे कि अगला जन्म मुझे फिर ये भारत मा की गोद में देना जो सनातन संस्कृति संत रविदास का प्रतिमिम्ब है जो सनातन संस्कृति माता शबरी की पहचान है जो सनातन संस्कृति महर्ची वालमी की का आधार है जिस सनातन ने हजारों वर्षों से बारत को जोड़े रखा है ये लोग मिलकर अब उस सनातन को खंड खंड करना चाहते हैं आज इन लोगों ने खुल करके बोलना शुरू किया है खुल करके हमला करना शुरू करके दिया है कल ये लोग हम पर होने वाले हमले और बढ़ाने वाले हैं देश के कौने कौने में हर सनातनी को इस देश को प्यार करने वाले को इस देश के मिट्टी को प्यार करने वाले को इस देश के कोटी कोटी जनों को प्यार करने वालों को हर किसी को सतरक रहने की जरूरत है सनातन को मिटा कर ये देश को फिर एक हजार साल की गुले में गुलामी में तकालना चाहते हैं लेकिन हमें मिलकार ऐसी ताकतों को रोकना है हमारी संग्रठन की शक्ति से हमारी एक जुटता से उनके मनसुकबों को नाकाम करना है